नमस्कार, silk TV देख रहे हैं आप, देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के साथ मैं हूं विकास कुमार। आइए फटाफट अंदाज में करते हैं खबरों की शुरुआत। महाराष्ट्र में सरकार बनने के दो सप्ताह बाद विभागों का हुआ बंटवारा। एन सी पी को वित्त, शिवसेना को गृह और कांग्रेस को मिला राजस्व विभाग। नागरिकता संशोधन बिल को लेकर पूर्वोत्तर में बड़ा विरोध, असम में कर्फ्यू के बीच आगजनी। राम मंदिर बनने का रास्ता हुआ साफ, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की पुनर्विचार याचिका। नागरिकता संशोधन विधेयक के विरोध में शामिल हुए जतीन बोरा, बांग्लादेशी विदेश मंत्री ने रद्द किया भारत दौरा। नागरिकता संशोधन विधेयक का विरोध कर रही ज्वाइंट मूवमेंट के सदस्यों ने गृह मंत्री से की मुलाकात और अनिश्चितकालीन हड़ताल लिया वापस। नागरिकता संशोधन विधेयक पर भड़की प्रियंका गांधी, कहा भाजपाई मंसूबों के खिलाफ पूरी मजबूती से लड़ेंगे। I P S Abdul Rahman ने सरकार के फैसलों का किया विरोध, एन आर सी पर भी की तल्ख टिप्पणी। नागरिकता संशोधन विधेयक का विरोध कर रहे असम में लोगों ने कहा हम मर रहे हैं, जिंदा रहने सड़क पर निकले हैं। असम में नागरिकता संशोधन विधेयक पर हो रहे उग्र प्रदर्शन को लेकर भारतीय रेलवे ने रद्द की कई ट्रेनें। रेलवे के आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं रद्द ट्रेनों की लिस्ट। दिल्ली गैंगरेप के दोषी को हो सकती है फांसी, बिहार से तिहाड़ जेल मंगाई गई डेढ़ किलो की दस रस्सी। ममता बनर्जी के बाद दो मुख्यमंत्री ने नागरिकता संशोधन बिल का किया विरोध, कहा नहीं लागू होने देंगे असंवैधानिक कानून। नागरिकता संशोधन विधेयक के खिलाफ असम में भड़की आग, पुलिस फायरिंग के दौरान तीन प्रदर्शनकारियों की मौत। नागरिक संशोधन विधेयक को लेकर उग्र प्रदर्शन पहुंचा असम, प्रदर्शनकारियों ने दो रेलवे स्टेशन समेत सरकारी दफ्तर में लगाई आग। हिंदूवादी एजेंडे को आगे बढ़ा रही है मोदी सरकार, बोले पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान। डिबेट के दौरान पैनलिस्ट ने ओवैसी स्टाइल में फाड़ा नागरिकता बिल, बी जे पी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा गद्दार। फोर्टिस हेल्थ केयर के प्रमोटर शिवेंद्र मोहन सिंह को ई डी ने किया गिरफ्तार, फंड दुरुपयोग मामले में हुई कार्रवाई। राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद पर पुनर्विचार याचिकाएं खारिज, मौलाना मदनी ने कहा कोर्ट के फैसले का करता हूं सम्मान। नागरिकता संशोधन विधेयक पर शिवसेना कांग्रेस के बीच मतभेद दूर करने शरद पवार ने की मध्यस्थता, दोनों दलों में कराई सुलह। अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट ने पुनर्विचार याचिका को किया खारिज, बी एस पी अध्यक्ष ने कहा राम मंदिर निर्माण में अब नहीं होगा बाधा। सानिया मिर्जा की बहन अनम के दूसरे पति बने अजहर के बेटे असद, साली की शादी में नहीं पहुंचे शोएब मलिक। बहरहाल इस बुलेटिन में इतना ही, आप बने रहिए silk TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।